नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं Daily Study में। Daily Study के इस वीडियो में देखेंगे बेस्ट 75 करंट अफेयर्स जो आगामी परीक्षा SSC, railway, bank, SSC CPO, SBI PO, railway group D, assistant loco pilot, technician, Bihar police, all competitive exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। सो इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक जरूर देखिए। और इस चैनल पर आपको प्रोवाइड किया जाता है जनरल नॉलेज, जनरल साइंस। और इस चैनल का इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको प्रोवाइड किया जाता है Daily Current Affairs सुबह में। इसलिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे इस तरह का लाल कलर का सब्सक्राइब बटन क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास के Bell icon को क्लिक कर दें। और Bell icon पर क्लिक करने के बाद आपका Bell icon इस तरह से दिखना चाहिए, तब आपको आने वाले जितने भी वीडियो अपलोड होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको शुरू हो जाएंगे मिलना। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में दिमागी बुखार को लेकर दस्तक अभियान शुरू किया है? इसका सही उत्तर होगा B number option Uttar Pradesh. Uttar Pradesh सरकार ने हाल ही में दिमागी बुखार को लेकर दस्तक अभियान शुरू किया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। लखनऊ गोमती नदी किनारे बसा है। और इसमें मुख्य बात दस्तक को आपको ध्यान में रखना है। कभी इस तरह से प्रश्न पूछेगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने दस्तक अभियान शुरू किया है और यह किस लिए शुरू किया है, तो इसका सही उत्तर होगा दिमागी बुखार को लेकर दस्तक अभियान शुरू किया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा कैच, जो कि 134 है, लपकने वाले विकेट कीपर बन गए हैं? इसका सही उत्तर होगा महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा देश नवजात शिशुओं के लिए सबसे सुरक्षित देश बना है? इसका सही उत्तर होगा D number option Japan. Japan हाल ही में नवजात शिशुओं के लिए सबसे सुरक्षित देश बना है। नेक्स्ट, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में स्कूलों में गायत्री मंत्र अनिवार्य करने का निर्देश जारी किया है? इसका सही उत्तर होगा D number option Haryana. Haryana सरकार ने हाल ही में स्कूलों में गायत्री मंत्र अनिवार्य करने का निर्देश जारी किया है। हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, साथ ही पंजाब की राजधानी भी है चंडीगढ़। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन इक्यासीवां। नेक्स्ट, कौन सा देश हाल ही में बिटकॉइन को सरकारी मान्यता देने वाला पहला देश बना है? इसका सही उत्तर होगा C number option Venezuela. Next, हाल ही में कौन अकेले लड़ाकू विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला बनी है? इसका सही उत्तर होगा C number option Avani Chaturvedi. ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। अवनी चतुर्वेदी अकेले लड़ाकू विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला बनी है। इस पे आप ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट, कौन सा रेलवे स्टेशन हाल ही में भारत का पहला लेडीज स्पेशल रेलवे स्टेशन बना है? इसका सही उत्तर होगा गांधीनगर। ये गुजरात की राजधानी गांधीनगर नहीं है, ये गांधीनगर राजस्थान की राजधानी जयपुर के अंदर एक गांधीनगर है जो भारत का पहला लेडीज स्पेशल रेलवे स्टेशन बना है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन जिम्नास्टिक्स विश्व कप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी है? इसका सही उत्तर होगा C number option Aruna Reddy. Next, हाल ही में किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय सतत विकास सम्मेलन 2018 संपन्न हुआ है? इसका सही उत्तर होगा B number option Delhi. Next, हाल ही में किस शहर में भारत की प्रथम हेलीकॉप्टर टैक्सी सर्विस शुरू की है? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु। बेंगलुरु शहर में भारत की प्रथम हेलीकॉप्टर टैक्सी सर्विस शुरू हुई है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, हाल ही में नब्बेवें ऑस्कर पुरस्कारों की घोषणा की गई, जिसमें किसे सर्वश्रेष्ठ एक्टर का पुरस्कार मिला है? इसका सही उत्तर होगा B number option Gary Oldman. Gary Oldman. Gary Oldman को नब्बेवें ऑस्कर पुरस्कारों की घोषणा की गई, जिसमें सर्वश्रेष्ठ एक्टर का पुरस्कार गैरी ओल्डमैन को मिला है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन पाकिस्तान की पहली महिला दलित हिंदू सीनेटर बनी है? इसका सही उत्तर होगा D number option Krishna Kumari. Krishna Kumari हाल ही में पाकिस्तान की पहली महिला दलित हिंदू सीनेटर बनी है। नेक्स्ट, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2018 का खिताब जीता है? इसे आप ध्यान में जरूर रखिएगा। इसका सही उत्तर होगा C number option Karnataka. Karnataka ने विजय हजारे ट्रॉफी 2018 का खिताब जीता है।
नेक्स्ट, किस देश ने हाल ही में सहमति से सेक्स की आयु 15 वर्ष करने का निर्णय लिया है? इसका सही उत्तर होगा B number option France. Next, किस देश ने हाल ही में दुनिया की पहली कानूनी मान्यता प्राप्त क्रिप्टो करेंसी लॉन्च की है? इसका सही उत्तर होगा B number option Marshall Island. Marshall Island ने दुनिया की पहली कानूनी मान्यता प्राप्त क्रिप्टो करेंसी लॉन्च की है। नेक्स्ट, किस देश में हाल ही में पहली बार महिला मैराथन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है? इसका सही उत्तर होगा A number option Saudi Arab. Next, हाल ही में पीएम मोदी ने टीबी मुक्त शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसका लक्ष्य है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसका उत्तर होगा A number option. PM Modi ने टीबी मुक्त शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसका लक्ष्य है वर्ष 2025 तक देश से टीबी रोग समाप्त करना। नेक्स्ट, इनमें से किसे हाल ही में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर होगा C number option Geeta Mittal. Geeta Mittal को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में आए world wide cost of living 2018 survey के तहत कौन दुनिया का सबसे महंगा शहर बना है? इसका सही उत्तर होगा B number option Singapore. Next, हाल ही में जारी हुई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2018 में भारत का कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन 133वां। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2018 में भारत को 133वां स्थान मिला है, ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य में प्लास्टिक पार्क की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है? इसका सही उत्तर होगा C number option Jharkhand. Jharkhand में प्लास्टिक पार्क की स्थापना की मंजूरी प्रदान की है केंद्र सरकार ने हाल ही में। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने हाल ही में टीबी के मामले में रिपोर्ट नहीं करने पर डॉक्टरों को कितने साल तक की सजा देने का निर्णय लिया है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन दो साल। केंद्र सरकार ने टीबी के मामले में रिपोर्ट नहीं करने वाले डॉक्टरों पर दो साल की सजा देने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
इसका सही उत्तर होगा अठहत्तरवां, सी नंबर ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, किस देश की सरकार ने हाल ही में फर्जी खबरें छापने पर 10 साल की सजा का निर्णय लिया है? इसका सही उत्तर होगा B C number option Malaysia. Malaysia सरकार ने फर्जी खबरें छापने पर 10 साल की सजा देने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा मोबाइल डेटा कंज्यूमर बना है? इसका सही उत्तर होगा C number option Bharat. Next, कौन गणितज्ञ हाल ही में वर्ष 2018 के अबेल पुरस्कार के विजेता बने हैं? इसका सही उत्तर होगा C number option Robert Langlands. Robert Langlands 2018 के अबेल पुरस्कार के विजेता बने हैं। नेक्स्ट, किस टीम ने हाल ही में आठवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब जीता है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन पंजाब। इसे आप ध्यान में रखिएगा कि पंजाब ने आठवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरस्कार राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब जीता है। नेक्स्ट, कौन सा बैंक हाल ही में भारत का सबसे बड़ा भुगतान बैंक बना है? तो इसका सही उत्तर होगा B number option India Post. Next, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में कमजोर परिवार की युवतियां हेतु रूपश्री योजना आरंभ की है? इसका सही उत्तर होगा B number option Paschim Bengal. Paschim Bengal सरकार ने हाल ही में कमजोर परिवार की युवतियों हेतु रूपश्री योजना आरंभ की है और रूपश्री योजना को आपको ध्यान में रखना है। इस तरह से प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि पश्चिम बंगाल ने रूपश्री योजना शुरू की है और यह किस लिए शुरू की है, तो इसका उत्तर होगा कमजोर परिवार की युवतियों हेतु रूपश्री योजना की आरंभ की गई है। नेक्स्ट, कौन व्यक्ति हाल ही में पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की केंद्रीय समिति के प्रमुख बने हैं? इसका सही उत्तर होगा C number option Shekhar Kapur. Next, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में किसे मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया है? इसका सही उत्तर होगा B number option major Satish Dahiya. Major Satish Dahiya को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया है। नेक्स्ट, कौन व्यक्ति हाल ही में आयुष्मान भारत मिशन के सीईओ नियुक्त किए गए हैं? इसका सही उत्तर होगा D number option Indu Bhushan. Next, हाल ही में कौन आईपीएल में डेब्यू करने वाला सबसे युवा क्रिकेटर बने हैं? इसका सही उत्तर होगा C number option Mujeeb Ur Rahman, जो कि अफगानिस्तान से हैं।
नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार कच्चे इस्पात उत्पादन के मामलों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन दूसरा। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक मोबाइल फोन उत्पादन के मामले में दुनिया भर में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन दूसरा। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक मोबाइल फोन उत्पादन के मामले में दुनिया भर में भारत को दूसरा स्थान मिला है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, कौन व्यक्ति हाल ही में बैंक बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं? इसका सही उत्तर होगा C number option Bhanu Pratap Sharma. Bhanu Pratap Sharma को बैंक बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट, किस टीम ने हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2018 का खिताब जीता है? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन केरल। इसे आप ध्यान में रखिएगा कि केरल ने संतोष ट्रॉफी 2018 का विजेता है। नेक्स्ट, हाल ही में पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई, जिसमें किसे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है? इसका सही उत्तर होगा B number option Sridevi. Sridevi को पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई, जिसमें कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है और इसे मरणोपरांत दिया गया है। ये अवार्ड श्रीदेवी को मरणोपरांत दिया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में किसे Wisden leading cricketer of the year के रूप में चुना गया है? इसका सही उत्तर होगा C number option Virat Kohli. Next, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में बच्चों की पढ़ाई हेतु मिशन बुनियाद की शुरुआत की है? इसका सही उत्तर होगा C number option Delhi. Delhi सरकार ने हाल ही में बच्चों को पढ़ाई हेतु मिशन बुनियाद की शुरुआत की है। नेक्स्ट, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना शुरू की है? इसका उत्तर होगा C number option Haryana. Next, किस राज्य को हाल ही में फिल्म फ्रेंडली राज्य का पुरस्कार मिला है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे ध्यान में रखिएगा। इसका उत्तर होगा A number option Madhya Pradesh. Madhya Pradesh राज्य को फिल्म फ्रेंडली राज्य का पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट, वैज्ञानिकों ने हाल ही में मानव शरीर में एक नए अंग की खोज की है, उस अंग का क्या नाम है? इसका उत्तर होगा B number option interstitium. Next, केंद्र सरकार ने हाल ही में शिक्षा को लेकर एक कार्यक्रम शुरू किया है जिसका नाम है, इसका सही उत्तर होगा A number option study in India. शिक्षा को लेकर केंद्र सरकार ने स्टडी इन इंडिया नामक कार्यक्रम शुरू किया है। नेक्स्ट, हाल ही में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में कौन सा देश पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा है? इसका सही उत्तर होगा D number option Australia. Australia Commonwealth Games 2018 में फर्स्ट नंबर पर रहा है और वहीं इंडिया की बात करें तो इंडिया तीसरे नंबर पर रहा है। नेक्स्ट, हाल ही में किसे Raj Kapoor life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर होगा B number option Dharmendra. Next, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक आर्थिक स्वतंत्र स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन एक सौ तीसवां। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को 130वां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री बने हैं? इसका सही उत्तर होगा B number option Pawan Chamling. Pawan Chamling जो कि सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट, बीसीसीआई ने हाल ही में किसे द्रोणाचार्य पुरस्कार हेतु नामित किया है? इसका सही उत्तर होगा B number option Rahul Dravid. Next, कौन व्यक्ति हाल ही में सत्ताईसवें सरस्वती सम्मान हेतु चुने गए हैं? इसका सही उत्तर होगा D number option Sitanshu Yashchandra. Sitanshu Yashchandra सत्ताईसवें सरस्वती सम्मान हेतु चुने गए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक सहिष्णुता के मामले में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन चौथा। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन एक सौ अड़तीसवां।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को 138वां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, हाल ही में किसे ग्लोबल वीमेन्स लीडरशिप अवार्ड 2018 हेतु चुना गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर होगा D number option Sheikh Hasina. Sheikh Hasina को ग्लोबल वीमेन्स लीडरशिप अवार्ड 2018 हेतु चुना गया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश विदेश से पैसा भेजने में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो इसका सही उत्तर होगा C number option Bharat. Next, हाल ही में किए गए अध्ययन के अनुसार किसे 200 वर्ष बाद सबसे बड़ी स्तनधारी जीव बताया गया है? इसका सही उत्तर होगा डी नंबर ऑप्शन गाय। गाय को हाल ही में किए गए अध्ययन के अनुसार 200 वर्ष बाद सबसे बड़ी स्तनधारी जीव बताया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी फोर्ब्स की वर्ष 2018 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सबसे ताकतवर व्यक्ति बने हैं? इसका सही उत्तर होगा D number option Xi Jinping. Xi Jinping जो कि चीन के राष्ट्रपति है, इन्हें फोर्ब्स 2018 के रिपोर्ट के अनुसार सबसे ताकतवर व्यक्ति माने गए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक सैन्य खर्च के मामले में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा डी नंबर ऑप्शन आठवां। भारत को आठवां स्थान प्राप्त हुआ है सैन्य खर्च के मामले में। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक कौन दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर बना है? इसका सही उत्तर होगा डी नंबर ऑप्शन कानपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में है। कानपुर दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर माना गया है और कानपुर ये गंगा नदी किनारे बसा है। नेक्स्ट, भारत ने हाल ही में किस देश की सेना के मध्य हॉटलाइन स्थापित करने हेतु मंजूरी दी है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन चीन। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने हाल ही में तकनीकी पढ़ाई कर रहे युवाओं हेतु एक कार्यक्रम शुरू किया है। उस कार्यक्रम का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर होगा A number option digital India internship. Next, किस देश ने हाल ही में दुनिया का पहला पानी पर तैरता परमाणु संयंत्र लॉन्च किया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन रूस। रूस ने हाल ही में दुनिया का पहला पानी पर तैरता परमाणु संयंत्र लॉन्च किया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक अमीरी के मामले में दुनिया भर में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है?
इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन छठा। नेक्स्ट, हाल ही में आई रिपोर्ट के मुताबिक किस वर्ष तक दिल्ली दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर होगा? इसका सही उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन 2028 तक। 2028 तक दिल्ली दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर होगा। नेक्स्ट, हाल ही में किए गए ताजा सर्वे के मुताबिक कौन भारत का सबसे साफ शहर बना है? इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन इंदौर, जो कि मध्य प्रदेश में है, और कानपुर सबसे गंदा शहर माना गया है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक सौर ऊर्जा के मामले में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन तीसरा। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक सौर ऊर्जा के मामले में भारत को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, किस टीम ने हाल ही में आईपीएल 2018 का खिताब जीता है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। इसका उत्तर होगा C number option Chennai Super Kings. Chennai Super Kings IPL season 11 2018 का खिताब जीता है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा रेलवे स्टेशन भारत का सबसे गंदा रेलवे स्टेशन बना है? इसका सही उत्तर होगा B number option Kanpur. Next, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर होगा 145वां। भारत को 145वां स्थान प्राप्त हुआ है स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं में। नेक्स्ट, विद्युत मंत्री ने हाल ही में बिजली भुगतानों में पारदर्शिता लाने हेतु एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। उस वेब पोर्टल का क्या नाम है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन प्राप्ति। नेक्स्ट, आंध्र प्रदेश ने हाल ही में नए राजकीय प्रतीकों की घोषणा की है, जिनमें किसे राजकीय वृक्ष माना गया है? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन नीम। नेक्स्ट, किस देश ने हाल ही में जनमत संग्रह से गर्भपात पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है? इसका सही उत्तर होगा C number option Ireland. Ireland ने हाल ही में जनमत संग्रह से गर्भपात पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसानों को लेकर एक अभियान शुरुआत की है, उस अभियान का क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन कृषि कल्याण।
नेक्स्ट, किस देश ने हाल ही में महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस जारी करना शुरू कर दिया है? इसका सही उत्तर होगा A number option Saudi Arab. Next, हाल ही में किस स्थान पर भारत के पहले राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय को मंजूरी मिली है? इसका सही उत्तर होगा A number option Manipur. Manipur की राजधानी इम्फाल में भारत के पहले राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय को मंजूरी मिली है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर थोड़ा सा भी आपको ये वीडियो पसंद आया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। और Daily Current Affairs भी मैं अपलोड करता हूँ, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बगल के Bell icon को प्रेस कर दें ताकि Daily Current Affairs वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सुबह में मिल जाए। Thanks for watching.